Hello friends, welcome you all to my channel. दोस्तों, आप में से कई सारे व्यूअर्स ने मुझसे एक रिक्वेस्ट किया हुआ है कि आप Railway Transfer रूल्स के बारे में बताएं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम different types of railway transfer होते हैं, किस किस टाइप्स के होते हैं उनके बारे में देखेंगे। उसके अलावा हम देखेंगे कि बेसिकली ट्रांसफ़र के लिए मिनिमम सर्विस कंडीशंस कितनी रहनी चाहिए और उसमें क्या-क्या एक्सेप्शंस होते हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। और इसमें दोस्तों बेसिकली ये तीन चार पार्ट की एक हम वीडियो सीरीज बनाएंगे और पहले पार्ट में जो कि आज का वीडियो होगा दोस्तों, उसमें हम Own Request Railway Transfer के बारे में डिस्कस करेंगे और basically Own Request Railway Transfer को कैसे अप्लाई करते हैं, क्या-क्या कंडीशंस रहते हैं, क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशंस के अलावा आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, क्या-क्या नुकसान होगा ट्रांसफ़र से, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, रेलवेज़ में डिफरेंट टाइप्स के ट्रांसफ़र्स होते हैं और डिफरेंट टाइप्स में से फोर मेजर टाइप्स के जो ट्रांसफ़र होते हैं दोस्तों वो इस तरह से हैं। जो फर्स्ट टाइप है वो है on request transfer. Own request transfer का मतलब होता है कि कोई एक एम्प्लॉय एक पर्टिकुलर, अ, जोन से दूसरे पर्टिकुलर जोन में जाना चाहता है तो वो उसको inter zonal on request transfer बोलते हैं। उसी तरह से अगर एक डिवीज़न से दूसरे डिवीज़न में जाना चाहता है तो उसको हम on request inter division transfer बोलते हैं। और उसके अलावा इंट्रा डिवीज़न भी होता है जहाँ पे डिवीज़न के अंदर भी ट्रांसफ़र्स होते हैं। तो ये, अ, बेसिकली Own Request transfer के टाइप्स हो गए। तो इस तरह से कहा जाए दोस्तों तो Own Request transfer में बेसिकली एक वैकेंसी क्रिएट हो जाती है जहाँ से एम्प्लॉय छोड़ के जाता है। तो ये है दोस्तों Own Request transfer के बारे में। इसके बारे में हम डिटेल इस वीडियो में इसके बाद देखेंगे। इसके अलावा जो दूसरा टाइप है दोस्तों वो है म्यूचुअल ट्रांसफ़र। म्यूचुअल ट्रांसफ़र में बेसिकली क्या होता है कि एक एम्प्लॉय जो एक पर्टिकुलर जोन का है वो दूसरा एम्प्लॉय जो दूसरे पर्टिकुलर जोन का है उससे, अ, बातचीत करता है और दोनों अपने अपने, अ, पर्टिकुलर जोन में अप्लाई करते हैं इन, अ, म्यूचुअल ट्रांसफ़र के लिए। मतलब ये वहाँ चला जाएगा और वो यहाँ से वहाँ से यहाँ आ जाएगा। तो इस तरह से दोनों तरफ, अ, वैकेंसी क्रिएट नहीं होती है। तो नॉर्मली म्यूचुअल ट्रांसफ़र, अ, जल्दी सक्सेसफुल हो जाते हैं क्योंकि दोनों तरफ से स्टाफ मिल जाता है। इसके अलावा जो तीसरा टाइप का ट्रांसफ़र होता है दोस्तों वो होता है spouse ground transfer. Spouse ground transfer में बेसिकली क्या है, हस्बैंड एंड वाइफ दोनों को एक जगह रहना मैंडेटरी होता है। तो उस हिसाब से रेलवे उनका ट्रांसफ़र उस ग्राउंड पे कर देती है जिसको बोलते हैं स्पाउस ग्राउंड ट्रांसफ़र। तो यहाँ पे भी वैकेंसी क्रिएट होती है कई बार दोस्तों, तो लेकिन इसको मटेरियलाइज करना रेलवे बोर्ड के गाइडलाइंस में है, तो ये भी मटेरियलाइज हो जाता है। इसके अलावा जो फोर्थ टाइप का जो, अ, ट्रांसफ़र है वो होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड ट्रांसफ़र। और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन अगर चाहे तो आपका ट्रांसफ़र एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन कर सकता है। तो these are the various types of railway transfer.
दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया हुआ है कि आज हम Own Request transfer के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली दोस्तों, Own Request transfer basically दो टाइप के होते हैं। एक होता है इंटर डिवीजन ट्रांसफ़र और एक होता है इंटर Railway Transfer. तो बेसिकली इंटर Railway Transfer को इंटर जोनल ट्रांसफ़र भी बोलते हैं दोस्तों, जिसमें एक जोन से दूसरे जोन में ट्रांसफ़र होता है। तो इसमें दोस्तों क्या रहता है कि इसमें अगर आपको इंटर रेलवे या इंटर जोनल ट्रांसफ़र करवाना है या इंटर डिवीजन ट्रांसफ़र करवाना है तो powers are delegated to DRM. DRM के पास पावर डेलीगेट किया हुआ है। इसके अलावा अगर आपको आउट ऑफ टर्न ट्रांसफ़र चाहिए, मतलब दोस्तों कि अगर मान लीजिए आपके अलावा बहुत सारे लोग हैं जिनको इंटर जोनल ट्रांसफ़र चाहिए, तो वो एक प्रायोरिटी रहती है दोस्तों। तो प्रायोरिटी में अगर आपको आउट ऑफ टर्न प्रायोरिटी चाहिए तो आपका जो फाइल है वो केस फाइल एजीएम के पास जाता है, जो कि जोनल रेलवेज़ में बैठते हैं। तो वहाँ से जब क्लियरेंस मिल जाता है तभी inter railway transfer out of priority होता है दोस्तों। तो ये भी एक कंडीशन है। इसके अलावा एक डिवीज़न के अंदर भी Own Request transfers होते हैं दोस्तों, तो वो कई डिवीजन्स में इम्प्लीमेंटेड नहीं है, तो मैंने उसको कंसिडर नहीं किया है। तो बेसिकली ये मोटा मोटी देखा जाए तो Own Request transfer दो टाइप के होते हैं दोस्तों। दोस्तों अब हम देखते हैं minimum service conditions for Own Request transfer. तो बेसिकली Own Request transfer के लिए मिनिमम फाइव ईयर्स सर्विस आपका कंप्लीट रहना चाहिए। और ये जो फाइव इयर्स का सर्विस का जो क्राइटेरिया है दोस्तों, वो बेसिकली इंटर Railway Transfer के लिए है। मतलब अगर आप एक जोनल रेलवे से दूसरे जोनल रेलवे में ट्रांसफ़र चाहते हैं तो मिनिमम फाइव इयर्स का सर्विस आपको कंप्लीट करना मैंडेटरी है। इसके अलावा अगर दोस्तों अगर आपको फाइव इयर्स का सर्विस कंप्लीट नहीं किया है तो रेलवे बोर्ड ने कुछ एग्जेम्पशंस दिए हुए हैं, जो कि एक रिसेंटली लेटर आई थी उसके अंडर में 2017 में ही एक लेटर आया है दोस्तों, जिसमें एग्जेम्पशंस दिए हुए हैं। तो बेसिकली एग्जेम्पशंस जो हैं वो अगर आप स्पाउस ग्राउंड पे अगर चाहते हैं ट्रांसफ़र तो उसमें आपको फाइव इयर्स का क्राइटेरिया की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके अलावा अगर आपका डिसेबल्ड चाइल्ड है तो उसके लिए भी और आप पे डिपेंडेंट है तो in that case also you are exempted. उसके अलावा अगर आपका दोस्तों you are if you are a physically handicapped candidate तो उस केस में भी आपको फाइव इयर्स का कोई सर्विस रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके अलावा अगर आप म्यूचुअल ट्रांसफ़र चाहते हैं तो उस केस में भी फाइव फाइव इयर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है दोस्तों। दोस्तों अब हम देखते हैं conditions for Own Request transfer के बारे में। तो बेसिकली Own Request transfer से सीनियरिटी लूज हो जाती है दोस्तों। सीनियरिटी किस तरह से लूज होती है? बेसिकली अगर आप एक रेलवे से दूसरे रेलवे में Own Request transfer चाहते हैं तो जब आप दूसरे रेलवे में जाएंगे तो आपकी सीनियरिटी सबसे बॉटम में हो जाएगी in grades having direct recruitment quota. इसका ये मतलब है, मान लीजिए आप सदर्न रेलवे में पोस्टेड हैं दोस्तों एज जेई सिग्नल, और आपका जो है प्रमोशन हो जाता है एज एसएससी सिग्नल और आप जो हैं रिक्वेस्ट करते हैं नॉर्दर्न रेलवे में ट्रांसफ़र के लिए मान लीजिए, तो इन that case जब आप नॉर्दर्न रेलवे में ट्रांसफ़र होंगे तो आपकी जो सीनियरिटी है वो लूज हो जाएगी और आप फिर से जेई सिग्नल के पोस्ट पे नॉर्दर्न रेलवे में पोस्ट होंगे और वो भी सबसे बॉटम में, जो वहाँ जो जेई सिग्नल ऑलरेडी वर्किंग होंगे उनके कंपैरिजन में जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा है तो उनके कंपैरिजन में आपकी सीनियरिटी सबसे लोवेस्ट होगी दोस्तों। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है Own Request transfer का और ये बेसिकली आपकी सीनियरिटी इसमें लूज होती है दोस्तों। इसके अलावा जो दूसरी कंडीशन है वो ये है कि आपकी क्वालिफिकेशन जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा है उसका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो आपका क्वालिफिकेशन वो फुलफिल करना चाहिए। That means कि मान लीजिए कि आप जो हैं जेई सिग्नल से के पोस्ट पे दूसरे रेलवेज में Own Request ले रहे हैं तो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन डिप्लोमा अवश्य होनी चाहिए। कई बार होता है दोस्तों कि रेलवेज़ में लोग एज टेक्नीशियन कैडर में ज्वाइन करते हैं और उनका क्वालिफिकेशन उतना नहीं रहता है जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा में रहना चाहिए, जैसे कि जेई में डिप्लोमा रिक्वायर्ड है, तो इन that case आपका जो है Own Request transfer consider नहीं किया जाएगा। तो these are the two major conditions of On Request transfer. दोस्तों अब अंत में हम देखते हैं procedure for On Request transfer. तो बेसिकली क्या प्रोसेस रहता है Own Request transfer अप्लाई करने का। तो जैसे ही दोस्तों अगर आप पाँच साल कंप्लीट कर लेते हैं या आप एग्जेम्पशंस को फुलफिल करते हैं तो उस बेसिस पे आप Own Request transfer के लिए जहां भी आपको रिक्वायर्ड है वहां आप अप्लाई करते हैं दोस्तों। जैसे मान लीजिए आपको आ, आप अभी सदर्न रेलवे में चेन्नई डिवीज़न में पोस्टेड हैं और आप जो हैं दानापुर में ईस्ट सेंट्रल रेलवे में ट्रांसफ़र चाहते हैं, तो इन that case आप डीआरएम दानापुर में जो सीनियर डीपीओ ऑफिस है वहाँ आप अप्लाई करते हैं कि भाई मुझे Own Request transfer रिक्वायर्ड है। तो वहाँ पे जब अप्रूव हो जाता है तो दानापुर का जो डीआरएम दानापुर हैं, he will write to DRM Chennai कि भाई ये पर्टिकुलर कैंडिडेट आपके यहाँ पोस्टेड हैं और ये जो है हमारे यहाँ Own Request transfer चाहते हैं। तो इन that case क्या होगा कि जो डीआरएम चेन्नई है वहाँ पे जो कंपिटेंट अथॉरिटी है उनका अप्रूवल लिया जाता है टिल डीआरएम, मतलब डीआरएम तक का अप्रूवल लिया जाता है, जिसमें सीनियर डीपीओ हैं और जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट के आप जो अधिकारी होंगे तो वो सभी उसमें साइन करते हैं। और जब आप डीआरएम चेन्नई उसको अप्रूव कर देते हैं तो इन that case आपका जो Own Request transfer है वो एक तरह से एक्सेप्ट हो जाता है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों एम्प्लॉय की रिलीविंग की प्रक्रिया शुरू होती है, जिसमें एम्प्लॉय को रिलीव किया जाता है फ्रॉम सदर्न रेलवे और वो फिर दूसरे रेलवे में ज्वाइन करते हैं दोस्तों। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीड्योर है दोस्तों किस तरह से Own Request transfer के लिए अप्लाई करना है।
इसके अलावा अगर आपको आउट ऑफ प्रायोरिटी ट्रांसफ़र चाहिए, मान लीजिए कि बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, चार पांच कैंडिडेट हैं जो कि ईस्ट सेंट्रल रेलवे जाना चाहते हैं, तो इन दैट केस आपकी प्रायोरिटी जिसके आधार पर है फर्स्ट सेकंड थर्ड उस तरह से डिफाइन होती है। तो अगर आप मान लीजिए तीसरे नंबर पे हैं और आप सबसे पहले चाहते हैं ट्रांसफ़र के लिए, तो इन दैट केस आपका जो फाइल है वो एजीएम के पास जाता है, कंसर्न रेलवे जहाँ पे अभी आप पोस्टेड हैं, तो वहाँ से जब अप्रूव हो जाता है then only you will be given transfer based on out of priority basis. तो ये है दोस्तों मोटा मोटी देखा जाए तो Own Request transfer के ऊपर। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आने वाले वीडियोस में हम जितने भी म्यूचुअल ट्रांसफ़र है, स्पाउस ग्राउंड ट्रांसफ़र है, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Have a good day, bye bye, take care.